News18 India के पास एक कार्ड है और ये कार्ड 75 साल में पहली बार इस कार्ड को छपवाने वाले लोगों के लिए खास है। ये कार्ड है श्री राम के, श्री राम लला के 75वें प्रकट उत्सव के जो आमंत्रण है उसका यह कार्ड है और ऐसा ही कार्ड रामलला को दिया गया है। और 14 जनवरी को जो, अ, प्रकट उत्सव की शोभा यात्रा निकाली जाएगी उसके सिलसिले में हर साल ये कार्ड दिया जाता है, इस बार भी दिया गया है। लेकिन क्यों खास है, हमारे साथ यहाँ पर महंत धर्मदास जी मौजूद हैं और ये राम मंदिर आंदोलन से काफी समय से जुड़े हुए हैं। सर, ये बताइए, 75 साल में पहली बार ये कार्ड क्यों खास है, हमारे दर्शकों को बताइए।
पचहत्तर वर्ष में पहला ये खास है कि 500 वर्ष के मतलब कि संघर्ष के बाद में उन्नीस सौ उनचास में बाबा अभिराम दास जी के द्वारा और संत महात्मा मिल करके छः आदमी उसमें एक सौ पैंतालीस छियालीस में बंद भये थे। तो इतना महात्माओं के संघर्ष और लड़ाई के बाद में आज मंदिर में भगवान के मंदिर बन करके आप मंदिर में जा रहे हैं, भगवान पधार रहे हैं। इसके उत्सव में कहा कि उस जगह से ये जब आर्डर हुआ उसके बाद में यहाँ पर आए, वहाँ पर मंदिर बनने लगा तो साल दो साल लग गया। तो इस से फिर वहाँ पर जा रहे हैं तो 500 वर्ष के बाद में मंदिर में भगवान जा रहे हैं। कभी मस्जिद में रहते हैं तो कभी टाट में रहते हैं तो कभी झोपड़ी में रहे। अब 500 वर्ष के बाद में अब अपने मंदिर में जा रहे हैं। इसके लिए ये महत्व उत्सव है, क्योंकि जनवरी में प्रगट उत्सव भया था अच्छे पुष अक्षय तृतीया को। पुष अक्षय तृतीया 14 तारीख को पड़ रही है। हम लोग तिथि के तारीख के हिसाब से, तिथि के हिसाब से मनाते हैं, तो अक्षय तृतीया 14 तारीख को है, इसलिए हमारे खास है कि भगवान आ रहे हैं।
ये बताइए कि क्या खास तैयारी इस आयोजन के लिए आप लोग ने की है?
सभी जनमानस को तैयार कर रहे हैं कि आप लोग उस परिक्रमा में हनुमान जी के तो पहले हनुमान जी के जाता है, हनुमान जी के निशान निकलेगा और किसी जुलूस में हनुमान जी के नहीं जाते हैं। हनुमान जी के निशान निकल के रामकोट के परिक्रमा होता है, भगवान के पूजन होता है, वहाँ पर 3-4 दिन पूजन होता है। पूजन के बाद में भगवान के भोग लगता है। अब की पारी 56 प्रकार के भोग इस समिति के द्वारा से लगेगा और सब व्यवस्था हो।
मतलब 75 साल से ये प्राकट्य, अ, उत्सव जो मन रहा है, पहली बार इतनी व्यापक स्तर पे तैयारी की गई है।
तैयारी की गई है, पहली बार इतना बड़ा तैयारी की गई है। पहले हम लोगों के देखने के पहले हम लोग पचहत्तर से पचहत्तर से हम इसके हाथ में अपने काम ले लिए, क्या कि उन्नीस सौ उनचास पचहत्तर में हमारे बाबा अभिराम दास जी इमरजेंसी में इंदिरा गांधी के टाइम बंद हो गए और राजेंद्र नारायण जी के साथ है, तो बंद होने के बाद में हम मालिक व्यवस्था हमारे हाथ में आ गया। तो तब से हम आज तक से देख रहे हैं कि इतना बड़ा उत्सव, सारा जनमानस तैयार है। पहले तो बहुत भीड़ भी होता था, अभी भी भीड़, इस बार भी बहुत भीड़ होगा।
तो देखिए, ये थे महंत धर्मदास जी और ये बता रहे थे कि क्यों खास है ये प्रकट उत्सव जो इस साल 14 जनवरी को मनाया गया है और रामलला को इसका कार्ड जा चुका है। News18 India पर इस कार्ड की एक्सक्लूसिव तस्वीर आप ये देख सकते हैं। 75 साल में जो कभी नहीं हुआ, इस प्रकट उत्सव में पहली बार ऐसा होगा। कैमरा पर्सन ईश्वर के साथ अमित पांडे, अयोध्या, News18 India.